गुड मॉर्निंग। आज हम वो ऑर्गेनिज्म या वो, वो क्लासेस लेंगे जिसमें वो जिसका आगे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में कोई जगह नहीं मिली है। पहले माइकोप्लाज्मा जो अभी मोनेरा किंगडम में ऑलरेडी इंक्लूडेड है उसको भी जगह नहीं मिली थी, लेकिन बाद में उसको मोनेरा में डाल दिया। इसको दूस-, उसका दूसरा नाम है प्लूरोन्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। आज का जो टॉपिक है वो वायरस, वायरोइड्स और Prions पे है। तो वायरसेस है वो कॉमनली पहले फ्लू को और कोरोना को हम जानते थे। अभी इसको एक्चुअली ट्रूली लिविंग नहीं बोलते हैं, इसीलिए उसको कोई क्लासिफिकेशन में जगह नहीं मिली थी। लेकिन पहला किसने देखा तो पास्चर ने देखा इस वायरस को। वायरस, वायरस को एक्चुअली देखा नहीं, लेकिन उसने देखा कि ये कोई फ्लूइड है जो एकदम जहरीला है, तो he named it as a venom और अ पॉइजनस फ्लूइड, और ये नाम दिया पहला पास्चर ने। इवानोव्स्की ने पहले बैक्टीरिया प्रूफ जो फिल्टर होता है उसमें से एक टोबैको वायरस, टोबैको मोज़ेक वायरस है टीएमवी से थोड़ा फ्लूइड लिया और इन्फेक्टेड फ्लूइड को पास किया। तो उसने देखा कि ये जो टोबैको मोज़ेक वायरस के जो इन्फेक्टेड फ्लूइड है वो बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से पास हो जाते हैं, मतलब they are smaller than even bacteria. तो पहला ये ऑब्जर्वेशन इवानोव्स्की का था। लेकिन जो बेजरनेक है उसने ये इन्फेक्टेड फ्लूइड लेके दूसरे जो नॉन इन्फेक्टेड प्लांट है उस पर लगाया तो वो प्लांट भी इन्फेक्टेड हो गया। मतलब he called it that as a contagium vivum fluidum. फिर Stanley was able to laboratory ने उसमें क्रिस्टलाइज किया और देखा कि ये मेनली प्रोटीन और डीएनए यानी जेनेटिक मटेरियल डीएनए और आरएनए का बना हुआ है। तो बेसिकली इसका जेनेटिक मटेरियल डीएनए आरएनए होता है और इसके ऊपर एक प्रोटीन का कवर रहता है। तो इसमें दो तरह के पाए जाते हैं, या आरएनए या डीएनए जेनेटिक मटेरियल है, उसके ऊपर एक कैप्सिड यानी उसका जो कवर रहता है प्रोटीन का रहता है, ऐसे स्पिंडल शेप अंदर, इसके अंदर आरएनए का जेनेटिक मटेरियल रहता है। और ये जो छोटे-छोटे प्रोटीन के टुकड़े बने हैं उसको कैप्सोमियर बोलते हैं, और सारा कैप्सियोर बना के उसका कवर बना देता है जेनेटिक मटेरियल का। आरएनए हो, हो सकता है, डीएनए भी हो सकता है। और एक दूसरा भी तरह के पाया जाता है जिसको, जिसमें हेड रहता है, टेल रहता है, और इसके अंदर डीएनए और, अ, डीएनए या आरएनए जेनेटिक मटेरियल रहता है। लेकिन ये, ये जो मैंने ड्रॉ किया है वो बैक्टीरियोफेज है जो आप अपने टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है, उसका ये हेड पार्ट है, ये टेल पार्ट है, सारा प्रोटीन से बनता है। लेकिन जब वो इन्फेक्ट करता है तब ये अपना डीएनए मटेरियल अंदर छोड़ देता है और पूरा जो होस्ट में जाता है, बैक्टीरिया में जाता है, उसका पूरा जो मैकेनिज्म है, उसका जो, उम, एटीपी बनाने का सिस्टम है, उसका जो प्रोटीन बनाने का सिस्टम है, वो पूरा कैप्चर कर लेता है और अपने ये आरएनए या डीएनए की मदद से वो पूरा सिस्टम अपने आप चलाता है और ये उसका कॉपी बनाता रहता है। इसको बोलते हैं इन्फेक्शन। मतलब ये ज़्यादा से ज़्यादा कॉपी, इसका काम यही है, उसको कुछ न खाना है कुछ लेना है, सिर्फ प्रोटीन बनाता है और इसका ये डीएनए और आरएनए मटेरियल बनाता है और ये दूसरा कॉपी बना के दूसरा वाला तीसरा कॉपी बनाएगा। इस तरह से वायरस का इन्फेक्शन बढ़ता जाएगा। तो एक और उसकी कैरेक्टरिस्टिक देख लेते हैं कि प्लांट में जितने जो इन्फेक्शन होते हैं वो सारे सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए है, ये नॉर्मल है। अभी तक डबल स्टैंडर्ड डीएनए या डबल स्टैंडर्ड आरएनए इसमें नहीं पाया गया। एनिमल में सब तरह के पॉसिबिलिटी हैं, single standard double standard RNA होता है, single standard double standard DNA भी एनिमल में इन्फेक्ट कर सकता है। बैक्टीरियोफेज में स्पेशली इस टाइप के बैक्टीरियोफेज में ओनली डबल स्टैंडर्ड डीएनए ही मिला है। ये इन्फेक्शन का जो वायरस है इसमें डबल स्टैंडर्ड डीएनए ही मिला है। प्लांट्स के जो इन्फेक्शन होते हैं इसमें आप पता कैसे चलता है, तो ये जो प्लांट है उस पर जो लीफ है उस पर एक मोज़ाइक, मोज़ाइक मायने अपने टाइल्स जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है, तो इसको बोलते हैं मोज़ाइक। या लीफ रोल कर जाता है, मतलब ऐसे रोल कर जाता है, एक ऐसा रोल, रोलिंग बन जाता है। या कल कर जाता है, मतलब आगे से ऐसे मुड़ जाता है, या ये लीफ का कलर येलो हो जाता है। नॉर्मल ग्रोथ प्लांट की नहीं होती है, स्टंटेड मतलब छोटा रह जाता है प्लांट। तो इस तरह से हमको पता चलता है कि ये इन्फेक्टेड बाय सम वायरस है। और एक दूसरा हमें जानने की ज़रूरत है, that is central dogma. Central dogma इस चैप्टर का हिस्सा नहीं है, लेकिन ये जानना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि आगे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में ये सेंट्रल डोगमा के, सेंट्रल डोगमा के डिपेंडेंट मतलब आधार पे आप बहुत कुछ आएगा, मतलब ज़रा सारा जेनेटिक सिस्टम है वो सेंट्रल डोगमा, डोगमा पे डिपेंडेंट है। तो एक बहुत शॉर्ट में वन मिनट या टू मिनट में समझ लेते हैं सेंट्रल डोगमा क्या है। तो प्लांट का या एनिमल का प्रोटीन सिंथेसिस कैसे होता है, तो ये नॉर्मल इसका है मोड है कि अपना डीएनए है वो एक न्यूक्लियस में रहता है। प्रोटीन बनाना है इसको, जो प्रोटीन चाहिए होता है वो बाहर होता है साइटोप्लाज्म में, और प्रोटीन का सिंथेसिस होता है बाहर साइटोप्लाज्म में। और साइट ऑफ ये साइट भी इसका डिसाइडेड है कि ये राइबोसोम में होगा। तो जेनेटिक कोड उसका डीएनए में पड़ा हुआ है, प्रोटीन सिंथेसिस बाहर होगा तो कैसे, मतलब उसका कोड वहाँ राइबोसोम कैसे रीड कर पाएगा? तो एक मैकेनिज्म है जिसको बोलते हैं सेंट्रल डोगमा। मतलब डीएनए है एक मॉलिक्यूल बनाएगा जिसको बोलते हैं मैसेंजर आरएनए। तो डीएनए से पहले बनेगा मैसेंजर आरएनए। मैसेंजर आरएनए यहाँ से बाहर निकल के इसका जो कोड है वो रीड कर लेगा, वो मैसेंजर आरएनए पे चला जाएगा। इस प्रक्रिया को बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। फिर एक प्रोसेस है जो लंबी है तो ये मैं नहीं बोलता हूँ, लेकिन M R S M, M R N A फिर राइबोसोम में जाके प्रोटीन सिंथेसिस करते हैं। इस प्रक्रिया को बोलते हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसलेशन। तो ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन से डीएनए से प्रोटीन बनता है। तो डीएनए पहले एमआरएनए में जाएगा, एमआरएनए से फिर प्रोटीन में बन जाएगा। तो ये जो बैक्टीरिया है उसको भी तो प्रोटीन चाहिए, तो उसका आरएनए जो जिसका जेनेटिक मटेरियल है उसका प्रोटीन बनेगा कैसे? तो क्वेश्चन वाजिब है, क्योंकि डीएनए का कोड पहले एमआरएनए में जाएगा, एमआरएनए फिर प्रोटीन जनरेट करेगा। तो जि, जिसका जेनेटिक मटेरियल आरएनए है तो उसके पास एक स्पेशल एंजाइम रहता है जिसको बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज होता है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज की हेल्प से आरएनए और रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज की हेल्प से वो पहले डीएनए सिंथेसाइज करता है और फिर एमआरएनए सिंथेसाइज होता है, वो फिर प्रोटीन में जाता है। तो ये जो एमआरएनए टू डीएनए में ट्रांसफ़र होता है, मतलब वो उल्टा चलता है, तो इसको बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। तो इस प्रकार के जो वायरस हैं जिसके पास सिर्फ आरएनए जेनेटिक मटेरियल है उसको बोलते हैं रेट्रोवायरस। और आगे चलते हैं हम थोड़ा वायरोड पे। वायरोड क्या है, जिसमें ये प्रोटीन का पार्ट नहीं रहता है, सिर्फ नेकेड आरएनए है, तो इसको बोलते हैं वायरोड्स। ये कहाँ पाया गया, तो पहले देखने वाला कौन था, तो ये था डाइनर, टीओ डाइनर ने पहले देखा। कहाँ पे देखा, तो पोटैटो के ट्यूबर में देखा। ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक है ये कि ये आरएनए बहुत लो मोलेकुलर वेट का होता है।
और एक है जिसको बोलते हैं प्रायन। यहाँ तो आरएनए भी नहीं होता है, सिर्फ प्रोटीन होता है, जो फोल्डेड प्रोटीन बोलते हैं इसको। तो ये काउ का एक डिजीज़ होता है जिसको बोलते हैं मैड काउ डिजीज़, और अपने टेक्स्ट बुक में ये दिया है बोवाइन स्पॉन्जियोफॉर्म एन्सेफेलोपैथी। ये डिजीज़ होता है काउ को, जिसको बोलते हैं मैड काउ डिजीज़। ह्यूमन को इसका एनालॉगस ह्यूमन को भी एक डिजीज़ होता है जिसको बोलते हैं क्रोनिक जैकॉब्स डिजीज़, या शॉर्ट फॉर्म में उसको बोलते हैं सीजेडी। तो यहाँ पे हमारा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन का पूरा जो चैप्टर है वो ख़त्म हुआ। तो अगले वीडियो में जो इसमें से, इसमें से छूट गया है या तो फिर नीट में पूछा है लेकिन हमारे टेक्स्ट बुक में नहीं है, नीट में आगे में पूछा गया है, तो इसके बारे में थोड़ा आगे डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वन और टू वीडियो में। और फिर बाद में इस हमारा जो चैप्टर नंबर टू है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन वो ख़त्म करेंगे। Thank you very much.